Very good morning to subscribers. आज यहाँ पे आप देख सकते हो बैंक निफ्टी में जो है शुरुआत हो चुकी है ट्रेडिंग की, और अगर हम लोग यहाँ पे 1 मिनट की स्कैल्पिंग स्ट्रैटेजी करेंगे तो यहाँ पे देखिए लगभग 260 के आसपास जो है 40,400 का कॉल ऑप्शन अभी वो हो चुका है 293, 303, 309, 316, 328, 335, 340, 350, 360। देखिए दोस्तों, जिस दिन हमें ट्राई करना है गैप डाउन के बाद क्या रिकवरी आई है और लगभग हमें 80 पॉइंट्स यहाँ पे फर्स्ट मिनट के कैंडल में मिल जाते। वो स्कैल्पिंग स्ट्रैटेजी के हिसाब से आप लेफ्ट हैंड साइड देख सकते हो। मैं यहाँ पे जो है कोई झूठ नहीं बोल रहा हूँ। हमने आज ये स्ट्रैटेजी नहीं ट्राई की क्योंकि हम लोग आज ट्राई करने वाले हैं इंट्राडे, वो भी स्टॉक्स में। आप चाहो तो ये स्ट्रैटेजी कर सकते हो, लेकिन अभी हमारी नेक्स्ट स्ट्रैटेजी है जो 5 मिनट्स वाली, उसको भी आज हम लोग देख लेंगे क्या ये वर्कआउट हो सकती है नहीं हो सकती। क्योंकि रेंज अगर आप देखोगे यहाँ पे तो मुझे रेंज काफ़ी अच्छी लग रही है और आज ये स्ट्रैटेजी वर्कआउट होने के चांसेस मुझे काफ़ी बढ़िया लग रहे हैं। काफ़ी दिनों से हम लोग रेंज के वजह से जो है हमारे स्टॉप लॉसेस बुक करते आते हैं, लेकिन आज 1 मिनट की कैंडल देख के मुझे पता लग रहा है कि डेफिनेटली आज बैंक निफ्टी में वो स्ट्रैटेजी वर्क करने जाने वाली है। तो एक स्टॉक है दोस्तों हीरो मोटोकॉर्प, जिस पे मेरी नज़र है। मैंने थोड़ा सा यहाँ पे जो है रिसर्च किया है, स्टडी किया है। अगर ओपन ये आज होता 2903 के अबाव तो डेफिनेटली हम लोग बाई करते, लेकिन अभी यहाँ पे ये ओपन हुआ है 2870 के नीचे, तो इसे थोड़ा हम लोग अवॉइड करेंगे ट्रेड लेने के लिए। तो बैंक निफ्टी का आप देख सकते हो 40,400 जो कॉल ऑप्शन है लगभग अभी 375 के आसपास चल रहा है। मतलब आप बोलोगे 100 पॉइंट्स के आसपास मिल जाते एक लॉट के साथ। अगर आप यहाँ पे ट्राई करते तो 2500 का प्रॉफिट अभी तक आपने बुक किया होगा। तो यहाँ पे देखिए अगर हम लोग यहाँ पे बाय करेंगे तो हमें इतना यहाँ पे आज मार्जिन नहीं लगेगा क्योंकि कल ही एक्सपायरी है, प्रीमियम्स काफ़ी जो है लो होने वाले हैं कंपेयर टू फ्राइडे और मंडे के दिनों। तो यहाँ पे थर्ड कैंडल जो है ऑलमोस्ट बन चुकी है निफ्टी बैंक में। ये जो चार्ट है ये हीरो मोटो कॉर्प का है, ठीक है। हम लोग फोकस कर रहे हैं इंट्राडे स्टॉक्स पे, लेकिन कभी कभी दोस्तों दिल भी करता है निफ्टी में ट्रेड कीजिए, निफ्टी बैंक में। लेकिन जो मैंने आज डिसिप्लिन के साथ सोचा है कि नहीं, मैं आज स्ट्रैटेजी ट्राई करने वाला हूँ इंट्राडे स्टॉक्स वाली, उसको ही मैं आज लाइव मार्केट में ट्राई करने वाला हूँ और किसी स्ट्रैटेजी पे मेरा फोकस नहीं होगा। कितना भी मेरा मन चाहे कि इतना गैप डाउन ओपन होने के बाद ये जो कैंडल बनी है इतनी बड़ी बनी है, मैं आज जो है इंट्राडे स्टॉक सिलेक्शन और ये सब आपको अभी करके दिखाऊंगा। तो मैं आ चुका हूँ एनएसई के मार्केट पे और निफ्टी 50 के स्टॉक्स मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो डिक्लाइंस काफ़ी ज़्यादा है क्योंकि गैप डाउन ओपन हुआ है। तो समझ में आ रहा है, आप अगर open is equal to high वाले शेयर्स लोगे या open is equal to low वाले शेयर्स लोगे, लेकिन आज गैप डाउन होने के बाद काफ़ी अच्छी रिकवरी भी आई है मार्केट में, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे जो है निफ्टी 50 का जो चार्ट के साथ में जो शेयर्स आते हैं उनका डेटा हमने यहाँ पे निकाल रहा है और मैं यहाँ पे जो है फार्मूला जो है लगा चुका हूँ। काफ़ी सिंपल फार्मूला दोस्तों, आपको open is equal to high और लो करना है। निफ्टी में open is equal to low हुआ है तो ऑलमोस्ट इसके अपसाइड जाने के चांसेस आज है। तो फार्मूला सेट हो चुका है। अभी हम लोग इसको फिल्टर लगाए देंगे और स्टॉक सिलेक्ट कर देंगे, ठीक है। देखिए फिल्टर लगा दिया, स्टॉक्स को हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे देख लेंगे कि open is equal to high वाले में कितने शेयर्स है। एक ही शेयर है बजाज फिनसर्व, ठीक है। और मैं यहाँ पे जो है वो शेयर्स को ऐड कर लूँगा अलग वॉच लिस्ट में। बजाज फिनसर्व को मैं जो है यहाँ पे ऐड करने जा रहा हूँ। और ट्रेडिंग व्यू के प्लेटफॉर्म पे भी मैं थोड़ा सा उसका चार्ट देखने वाला हूँ। इतना फ़र्क नहीं होता है, कुछ लोग यहाँ पे बोलते हैं कि ट्रेडिंग व्यू के चार्ट में और ज़ीरोधा के प्लेटफॉर्म पे थोड़ा बहुत फ़र्क होता है, एक 19-20 का फ़र्क होता है दोस्तों, मोस्टली इतना फ़र्क बड़ा नहीं होता है, ठीक है। और इसके बाद में मेरा शायद से लैपटॉप का भी वर्क नहीं कर रहा है इसलिए बजाज आ गया था, ठीक है। बजाज अभी आ चुका है, बजाज फिनसर्व को मैंने ऐड कर लिया, ठीक है। अभी देखिए मेरे ख्याल से ये भी गैप डाउन ही ओपन हुआ हुआ है, इसलिए हमें जो है कैंडल नहीं दिख रही है। मैं थोड़ा सा इसे जो है छोटा करता हूँ, ठीक है। ये देखिए गैप डाउन ओपन हुआ है इसलिए आपको चार्ट नहीं दिख रहा था और चार्ट काफ़ी नीचे था, तो हमने इसको तो ऐड कर लिया है। सेकंड हम लोग अभी स्टॉक्स देख लेंगे। Open is equal to high वाले शेयर्स मोस्ट प्रॉब्ली क्या होता है इनमें डाउन ट्रेड या नीचे के साइड जाने के चांसेस होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ज़ीरो के प्लेटफॉर्म पे हम लोग आ चुके हैं और ये फ़िलहाल जो है वीवैप लाइन के ऊपर ही है और इसने ओपन is equal to जो हाई था वो ब्रेक कर दिया है, तो इसके अभी कोई चांसेस नहीं, हम लोग इसमें ट्रेड नहीं ले सकते। 1769 का जो हाई था इसने ऑलमोस्ट ब्रेक कर दिया है, तो इसे हम अभी अवॉइड कर देंगे। अभी हम लोग open is equal to low वाले शेयर्स देखने वाले हैं, तो काफ़ी शेयर्स आ चुके हैं, ठीक है, काफ़ी आ चुके हैं। हम लोग यहाँ पे जो है शुरुआत के 1 2 3 ही शेयर्स यहाँ पे ट्राई करेंगे। जैसे कि एशियन पेंट है, एशियन पेंट को मैं ऐड कर लूँगा।
ठीक है। इसके बाद में एशियन पेंट का चार्ट हम लोग देख लेंगे, तो काफ़ी अच्छा चार्ट है, ठीक है। एशियन पेंट और सेकंड स्टॉक तो यहाँ पे मैं एशियन पेंट को ऐड कर लूँगा ज़ीरोधा के प्लेटफॉर्म पे। तो आज आप देख सकते हो काफ़ी रिलैक्स हम लोग ट्रेडिंग कर रहे हैं। अगर हम लोग बैंक निफ्टी में ट्रेड करते हैं तो काफ़ी हलचल होती है, मूवमेंट्स होती है, वॉलेटिलिटी होती है, पॉइंट्स अप एंड डाउन होते हैं, हमें स्टॉप लॉस देखना पड़ता है। लेकिन स्टॉक्स में दोस्तों थोड़ा सा हमारा जो माइंड होता है वो रिलैक्स होता है, ठीक है, क्योंकि इतनी मूवमेंट नहीं होती है कभी कभी स्टॉक्स में। तो देखिए हाई पॉइंट और लो पॉइंट में मार्क करके इसे अभी छोड़ दूंगा। ये हमने हाई मार्क कर लिया 3442 के आसपास से, ठीक है। हीरो मोटो कॉर्प का जो चार्ट है फिर से हम लोग देख लेंगे। फ़िलहाल 34-35 के आसपास एशियन पेंट की प्राइस चल रही है। दूसरे जो स्टॉक्स है वो भी देख लेंगे। बैंक निफ्टी का हालचाल क्या है, 5 मिनट्स के कैंडल का जो हम लोग देखते हैं रेंज के हिसाब से, वो हम लोग यहाँ पे आज ट्राई कर सकते हैं, मार्क कर सकते हैं। काफ़ी इच्छा हो रही है दोस्तों मुझे यहाँ पे बैंक निफ्टी में ट्रेड करने के लिए, लेकिन जो डिसिप्लिन मुझे चाहिए मैं उसी के साथ यहाँ पे जो स्टिक करने वाला हूँ। देखिए रेंज काफ़ी बड़ी है, मैंने आपको बता दिया रेंज जो है लगभग काफ़ी बड़ी है, 140 की हाफ वे रेंज आ रही थी और आज ये स्ट्रैटेजी डेफिनेटली वर्कआउट होने वाली है। मैं अगर नहीं ट्राई कर रहा हूँ तो मुझे थोड़ा बुरा लगने वाला है, लेकिन रेंज जो है देखिए यूटर्न थोड़ा सा जो कि थर्ड या फोर्थ कैंडल ने जो है थोड़ा सा आपको यहाँ पे डराया होगा, लेकिन फिर से यहाँ पे जो है रिवर्सल अप ट्रेंड शुरुआत हो चुकी है बैंक निफ्टी में। तो फोकस हमारा अभी जाने वाला है, फोकस आ रहा है हमारा अभी इंट्राडे स्टॉक्स पे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए रेंज बनने के बाद काफ़ी मन कर रहा है बाई करने का, लेकिन ये देखिए 404 के आसपास 40,400 का कॉल ऑप्शन है 404 के आसपास। ये रेंज देखिए 171 है। अगर स्टॉप लॉस भी काफ़ी बड़ा हो जाता है, इतने ऊपर कैंडल्स बनने शुरुआत होती है तो। एशियन पेंट का क्या सीन है, 34 हमने क्या मार्क किया था उसका हाई 3442, तो अभी काफ़ी लंबा है, अभी तक इसमें मोमेंट नहीं है।
और एक दो स्टॉक्स भी हमें ढूंढने पड़ेंगे, एक स्टॉक के हिसाब से हम लोग ट्रेड नहीं कर सकते, हमें और एक भी स्टॉक्स लगेगा, ठीक है। NTPC है और ग्रासिम भी है, आयशा मोटर भी है, तो ठीक है ग्रासिम और आयशा मोटर को भी हम लोग ऐड कर लेंगे। ट्रेडिंग के प्लेटफॉर्म पे भी जा रहा हूँ मैं, और यहाँ पे देख सकते हो आप ग्रासिम को मैंने ऐड कर लिया है। ग्रासिम और कौन सा था, हाँ ग्रासिम में फिलहाल इतनी मोमेंट नहीं है। आयशा मोटर, ठीक है, आयशा मोटर को हम लोग ऐड कर लेंगे। ये कर लिया हम लोगों ने आयशा मोटर को ऐड, NTPC को भी मैंने ऐड कर लिया अभी, ठीक है। आयशर मोटर बाबा, आयशर मोटर में तो काफ़ी बढ़िया कैंडल्स बन रही है, green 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 green. हम लोग चाहो तो आयशर मोटर में भी ट्रेड ले सकते हैं। काफ़ी अच्छा यहाँ पे वॉल्यूम भी है, काफ़ी अच्छा यहाँ पे जो है मोमेंट है। और यहाँ पे देखिए जिगजैग भी हमें बता रहा है कि अपसाइड ही जाने के चांसेस है आयशर मोटर के भी। तो ये दो स्टॉक्स हम लोग ऐड कर सकते हैं। मैं आयशर मोटर को ऐड करना प्रीफर करूँगा, आयशर मोटर्स, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो एशियन पेंट ने यहाँ पे हाई जो है ब्रेक कर दिया है, 3442 का जो हाई है वो ब्रेक कर दिया। तो हम लोग यहाँ पे जो है 25 या 30 पॉइंट्स के आसपास जो है इसे बाय करके यहाँ पे ट्रेडिंग कर सकते हैं। 50 क्वान्टिटी के लिए 35,000 लगेंगे, 20 40 क्वान्टिटी 27, 30 क्वान्टिटी में यहाँ पे जो है बाय करना चाहता हूँ। तो 30 पॉइंट्स मैंने यहाँ पे मार्केट ऑर्डर पे प्लेस कर दिए। ऑर्डर जो है हमारे अभी एग्जीक्यूट हो गई है 43 पे, 3443 के आसपास। आयशर मोटर भी अच्छा यहाँ पे ऑप्शन था दोस्तों, अगर आप चाहते थे तो आयशर मोटर में भी पोजीशन बना सकते थे, लेकिन अभी मैंने एशियन पेंट में है जो ट्रेडिंग में काफ़ी बार प्रॉफिट कमाया है। ऐसा नहीं कि आयशर मोटर में नहीं कमाया, लेकिन एशियन पेंट जो है मेरा थोड़ा सा आप बोल सकते हो मैं फेमिलियर हूँ उसमें, ठीक है। तो लगभग 3448 ये जो है इसने हाई मारा है। तो देखते हैं, अगर हमने अभी पोजीशन तो बना ली, क्या होता है क्या नहीं मार्केट में। और टारगेट तो हम लोग 35 पॉइंट्स का रखने वाले हैं, तो या रेंज से हम लोग यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं कि हमें कितना पॉइंट्स रखना है। तो यहाँ पे देखिए 760 की रेंज है, तो हम लोग 30 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस यहाँ पे ट्रेल करेंगे और 30 पॉइंट्स का यहाँ पे टारगेट लगाएंगे। कितना? 30 पॉइंट्स का। इतना आप याद रखिए, आपको कभी भी यहाँ पे अगर स्टॉप लॉस और जो टारगेट लगाना नहीं आता है तो आप रेंज से ले लीजिए, क्योंकि हमने बैंक निफ्टी में काफ़ी बार स्ट्रेटजी की है, वो 50 परसेंट की मार्क है रेंज, वहाँ से ही बैंक निफ्टी जो है रिवर्सल लेता है तो यहाँ से भी स्टॉक्स में काफ़ी बार वो वर्क होती है। तो हम लोग टारगेट लगाएंगे लगभग 30 पॉइंट्स का, 3472। और ये जो है स्टॉप लॉस हम लोग क्या करेंगे, जो 50% की हाफ वे रेंज आती है उसको हम लोग यहाँ पे लगा के छोड़ देंगे। ठीक है, ये देखिए हमने यहाँ पे मार्क कर दिया। काफ़ी सिंपल स्ट्रैटेजी है दोस्तों। अगर काफ़ी लोग जो है यहाँ पे मैक्सिमम लॉसेस करते हैं, बैंक निफ्टी निफ्टी हुए यहाँ पे डेली के 2000, 2500, 3000, तो ये स्ट्रैटेजी आप चाहो तो स्टॉक्स में यूज़ करिए, देखिए आपको क्या रिजल्ट्स आते हैं। देखिए ट्राई करना नहीं करना ये आपकी चॉइस है, ठीक है, लेकिन हर दिन हमने मार्केट से कुछ ना कुछ सीखने मिलता है। और अगर आप ऐसे इंट्राडे में स्टे करोगे तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ डेली डेफिनेटली सीखने वाले हो। तो ट्रेड तो चालू है हमारी, और देखो आगे क्या होता है क्या नहीं होता है। हमने तो पोजीशन बनाई बैंक निफ्टी में जो है काफ़ी अच्छा मोमेंटम आज हमें देखने मिला। और जो 4400 का सी था, हम लोग अभी बीच में ट्राई कर रहे थे 405 या 406 पे बाई करने का, वो ऑलमोस्ट 460 465 हो चुका है। तो डिसिप्लिन होता है दोस्तों, कभी कभी अगर हमने सोचा है कि हम लोग नहीं करेंगे नहीं करेंगे, प्रॉफिट होता है तो हमें अभी लग रहा है कि काश हमने किया होता तो अच्छा होता, लेकिन अगर लॉस हुआ होता तो आपको वहाँ पे जो है फ़र्क दिखा होता। तो यहाँ पे देखिए हमारी जो पोजीशन है फ़िलहाल no profit no loss zone में ही है। तो देखते हैं क्या होता है, हमारा टारगेट हिट होता है या नहीं होता है, या स्टॉप लॉस हिट होता है।
दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो मॉर्निंग में हमने एशियन पेंट में जो है पोजीशन बनाई थी हाई ब्रेक होने के बाद, लेकिन सुबह से ये जो एक ही रेंज में घूम रहा है, ऊपर से नीचे यहाँ पे साइडवेज, ऊपर से फिर नीचे, और ये ऐसे ही करता रहा दिन भर। तो हमारा जो टारगेट है वो कंप्लीट नहीं हुआ। हमने 926 को यहाँ पे बाई किया था 34,444 के आसपास। फिलहाल जो है हमारा प्रॉफिट और लॉस आप यहाँ पे देख सकते हो। क्वांटिटी हमने कम ली थी, लेकिन अभी यहाँ से अभी मार्केट अपसाइड जाने के या ये शेयर के अपसाइड जाने के चांसेस काफ़ी कम लग रहे हैं मुझे। तो अभी मैं इस स्टॉक से जो है एग्जिट ले लूँगा मार्केट ऑर्डर के साथ में। और जो भी हमारा अभी यहाँ पे नुकसान, मैंने क्वांटिटी काफ़ी कम ली थी, तो ऑलरेडी मैंने आपको बताया मैं ये जो है इंट्राडे के स्टॉक्स और स्ट्रैटेजीज ट्राई कर रहा हूँ। और हमने आज दो स्टॉक्स यहाँ पे सिलेक्ट किए थे, एक तो था आइशर मोटर और दूसरा है एशियन पेंट। आइशर मोटर में हमारे चांसेस थे टारगेट हिट होने के, और यहाँ पे देखिए एक अच्छा सा मूवमेंट हमें ब्रेकआउट के बाद मिला था, लेकिन एशियन पेंट में हमने ऑलरेडी पोजीशन बनाई थी, इसलिए हमने जो है सेकंड स्टॉक यहाँ पे जो है नहीं सिलेक्ट किया ट्रेड के लिए। तो कुछ बात नहीं दोस्तों, ये छोटा मोटा लॉसेस है वो चलते रहता है शेयर मार्केट में, इससे आप हर दिन नया नया कुछ सीखना ट्राई करते हैं। तो हम लोग यहाँ पे जो है अपने पोजीशंस को जो है एग्जिट ले लेंगे, वेट नहीं करने वाले अभी मार्केट के, क्योंकि ऑलमोस्ट जो है अभी इंट्राडे का टाइम है वो खत्म होने आ चुका है।
तो मैं मार्केट ऑर्डर पे जो है एग्जीक्यूट कर देता हूँ, ठीक है। लगभग 85 रुपीज़ के आसपास जो है हमें भी लॉस हो रहा है। ये बाद में हम किसी और दिन जाके जो है यहाँ पे रिकवर कर सकते हैं। तो मिलेंगे कल दोस्तों with new trade new strategy. तब के लिए जय हिंद।